संता ने ठेकेदारी का नया काम शुरू कर लिया और हर काम जल्दी जल्दी निपटाने लगा। एक दिन जब संता घर आया तो पप्पू उसके पास आया और बोला, पिताजी मुझे एक भाई चाहिए। संता, कोई बात नहीं, बस नौ महीने इंतजार कर लो, तुम्हें एक भाई भी मिल जाएगा। पप्पू बोला, नहीं मुझे तो अभी चाहिए। संता, बेटा ऐसा कैसे हो सकता है, हर काम में थोड़ा समय तो लगता ही है ना, और इस काम में तो नौ महीने पक्के लगेंगे ही। पप्पू, आपके लिए यह मुश्किल थोड़ा है, आप तो अब ठेकेदार हो, बस आठ दस आदमी लगा दो इस काम पर, फिर तो ये काम जल्दी ही हो जाएगा।
<laughs> No, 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 no.
एक बार एक डॉक्टर के पास एक लड़की आई, वो बहुत घबराई हुई थी। डॉक्टर ने सोचा, चलो इसे एक चुटकुला सुना देता हूँ ताकि इसकी थोड़ी घबराहट कम हो जाए। डॉक्टर ने अपने हाथों पर रबर के दस्ताने पहने और लड़की से पूछा, क्या तुम्हें पता है यह कैसे बनते हैं? लड़की बोली, नहीं मुझे नहीं पता। डॉक्टर, जिस फैक्ट्री में यह बनते हैं वहाँ एक बहुत बड़ा टैंक है जिसमें बहुत सी रबड़ जमा हुई है और जो कारीगर हैं वो वहाँ आते हैं और अपने हाथ उस टैंक में डाल देते हैं, फिर उन्हें सुखा लेते हैं और सूखने के बाद हाथों से इन्हें उतार कर अलग अलग साइज के हिसाब से डब्बों में पैक कर देते हैं। यह सुनकर लड़की को कोई हंसी नहीं आई। डॉक्टर ने सोचा, चलो मैंने कोशिश तो की, और वो अपने काम में जुट गया। थोड़ी देर बाद जब डॉक्टर बड़े ध्यान से लड़की की जांच कर रहा था तो लड़की को एकदम से जोर जोर से हंसी आ गई। डॉक्टर ने पूछा, क्या हुआ? लड़की बोली, मैं बस यह सोच रही थी कि करो कैसे बनते होंगे। दिल्ली के एक मोहल्ले में एक बच्चा अपने घर में हमेशा नंगा घुमा करता था। घर में कोई भी आता, बच्चा नंगा ही मिलता और उसकी माँ को ताने सुनने पड़ते। इस आदत से परेशान होकर उसकी माँ ने एक उपाय सोचा। उसने अपने बच्चे से कहा, बेटा जब भी कोई घर में आएगा तो मैं चिल्ला दिया करूँगी दिल्ली बंद, और तुम हाफ पैंट पहनकर बाहर आ जाया करो। बेटे ने हाँ में सिर हिला दिया। एक दिन उस बच्चे की मौसी उसके घर आई। माँ ने आवाज़ लगाई, बेटा दिल्ली बंद। बच्चा हाफ पैंट पहनकर बाहर आ गया और आते ही बोला, मौसी आप यहाँ किस लिए आए हो? मौसी बोली, बेटा मैं दिल्ली देखने आई हूँ। बच्चा बोला, ये लो, वो तो अभी मम्मी ने बंद करवा दी, और उसने अपना हाफ पैंट उतार दिया। मौसी शर्म से हंसते हुए, बेटा यह वाली दिल्ली नहीं, बड़ी वाली दिल्ली देखने आई हूँ। बच्चा तुरंत बोला, कोई बात नहीं है मौसी, मैं अभी पापा को बुलाता हूँ।